हम सोच रहे थे कि मकान ऐसे झूले की तरह क्यों झूल रहा है।
अच्छा।
ऊपर ऊपर वाली फ्लोर था हिल तो हिल रहा था मकान पर लेकिन मकान पे कोई भी जो है कहीं भी कोई दरार नहीं कोई टूट फूट नहीं कुछ भी नहीं हुआ मकान पे।
हाँ। फोर्थ फ्लोर पे हजार साल पहले बाथरूम का होना।
अब एक गुप्त रास्ता था जो यहाँ से कम से कम दो तीन किलोमीटर नीचे कुड़पुल बोलते हैं हम वहाँ पे नदी में जाता था।
अच्छा। हाँ। फिफ्थ फ्लोर पे। और दिल्ली मुंबई वाले भी बोलते होंगे हम फिफ्थ फ्लोर पे रहते हैं पर ऐसे फिफ्थ फ्लोर पे नहीं रहते होंगे आप।
यहाँ पे पूरे बनाल पट्टे को ये हमें रोज़गार दे सकता है क्योंकि यहाँ पे रोज़गार के कोई संसाधन नहीं है।
हम्म। हम्म।
ऊपर से फिर सुरक्षा के लिए भी जैसे आत्म सुरक्षा के लिए अगर किसी ने कोई आक्रमण किया है लोग ये होते थे कि जो भी घर में है वो झुक के आए झुक के आए।
अच्छा। झुक के आए। सिंगल लकड़ी पर और हजार साल की लकड़ी। प्रणाम नमस्कार मैं त्रिभुवन चौहान और आप सबको लेकर आया हूं आज उत्तरकाशी जिले के यमुनोत्री धाम के बहुत समीप एक गांव पड़ता है कोटी। कोटी और बनाल को साथ बोला जाता है। कोटी गांव में हम अभी और जो पीछे आप देख रहे हैं ये जो मकान है हजार वर्ष पूर्व का मकान, ऐसा हम नहीं कह रहे, कौन कह रहा है, कौन इसकी प्रमाणता कर रहा है। थोड़ी देर बाद हम उस मकान में भी जाएंगे, देखेंगे कि ये पांच से छह मंजिला मकान तब हजार साल पहले कैसे बनाया गया था, क्या इसकी गुणवत्ता है और अभी तक ये मजबूत कैसे है, क्या हम ऊपर तक जा पाएंगे, क्या वहां पर लकड़ियां हैं वो कमजोर हो चुकी होंगी, क्या कुछ होगा वो आने वाले एपिसोड में पता चलेगा आपको। आप बने रहिएगा। लेकिन उसके साथ साथ हमारे साथ जो हैं इनके पूर्वजों ने ये मकान कभी बनाया था। प्रणाम सर, क्या नाम है सर आपका?
सर मेरा नाम लाइवर सिंह रावत है और मैं ग्राम सभा कोटी से हूँ।
जी। जी।
सबसे पहले मैं आप लोगों का यहाँ पे हार्दिक स्वागत करता हूँ चौहान जी का और लोकार्पण अनावरण सच का आपका ग्राम सभा कोटी में हार्दिक तहे दिल से स्वागत है।
जी। जी।
और जो मैं आप लोगों को सबसे पहले धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप जो हमारी इस विरासत को जो है देश विदेशों में लोगों तक पहुँचा रहे हैं और इस इस चीज़ के लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
क्या बात है सर। आ, पहले तो आप बहुत बहुत अच्छा आप बोले, उसके लिए आभार भी। लेकिन हमारा प्यार है हमेशा ही रवाई घाटी में जितना मिलता है उतना तो हम शायद नहीं दे पाते, लेकिन एक मकान है जिसको मैं पिछले डेढ़ दो वर्षों से कवर करना चाह रहा था और आज वो मौका मिला है, तो मैं बहुत फॉर्चुनेट हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
सर ये जो ये बात है हजार वर्ष पूर्व, ये इसकी प्रमाणता क्या है?
सर इसकी प्रमाणिकता हमारे पास तो है नहीं पर लेकिन अभी यहाँ पे बीस बाईस साल पहले आईआईटी रुड़की से वहाँ के स्टूडेंट आए थे, वहाँ के वैज्ञानिक आए थे।
अच्छा।
उन्होंने यहाँ पे मिट्टी का परीक्षण किया।
हाँ।
उन्होंने यहाँ पे कम से कम दस फीट गहरा खोद के वहाँ की मिट्टी का परीक्षण किया।
हाँ।
उसके बाद जो है उन्होंने यहाँ का पता लगाया कि ये मकान जो है हज़ार साल से नौ सौ साल पुराना मकान है।
क्या बात है, क्या बात है। और आज यहाँ हम आठ नौ दस सालों में ही देख रहे हैं क्या कुछ हो रहा है, कहीं हमारे पुल टूट रहे हैं, कहीं सड़कें टूट रही हैं, और ये मकान, और इसकी एक बड़ी कहानी ये भी है कि इक्यानवे में जब उत्तरकाशी में बड़ा भूकंप आया था, ये इस मकान में निवासरत थे। ये बात सच है?
जी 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 ये बात सच है सर।
चलिए उसकी भी कहानी आपको बताएंगे क्या कुछ। चलिए अभी चलते हैं हम आपको दर्शन कराने वो अद्भुत सी चीज़ जो अब से हज़ार साल पहले बनी। देखिए कमरे कैसे हैं, आप वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है अब हिस्सा। ये देखिएगा ये लकड़ी तकरीबन हज़ार वर्ष पूर्व, और कितना मोटी लकड़ी है ये, किस तरह से इसको बनाया गया होगा उस पर विचार करेंगे, सोचेंगे।
इंच मोटाई।
और यहाँ पर देखिएगा ये सीढ़ी भी है, कुछ अजीब सी सीढ़ी है ये। ये पूरा एक पेड़ का तना लगता है और काट काट के इस पे खांचे बनाए गए हैं ऊपर चढ़ने के लिए। ये सर कभी बदली नहीं आपने?
नहीं, ये जब से है सर तब से लगी हुई है पूरी।
अच्छा, तब से ऐसी ही लगी हुई है,
जब से मकान बना तब से इसमें कोई चेंजिंग नहीं हुई मतलब कोई भी बदलाव।
कोई भी चेंज। आप अंदर आ जाइए, आप आगे आगे चलिए, हम आपके साथ साथ चलते रहेंगे। तो आप कह रहे हैं कि ये कभी चेंज नहीं किया गया, कभी भी चेंज नहीं हुआ, ये ऐसे ही था।
जी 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 जी। नहीं है सर। जी जी।
और हाइट भी अच्छी खासी है, अभी भी मेरे ऊपर करीबन, हाँ तकरीबन आराम से आठ साढ़े आठ नौ फुट तो बिल्कुल है।
आठ आठ नौ आठ नौ फुट करीबन होगा। करीबन जी जी जी।
तो सारे फ्लोर इसी हाइट पे हैं,
जी सेम जो फ्लोर है यहाँ पे वही ऊपर है सेम।
और जो नीचे है उसमें क्या है?
इसमें तो नीचे पूरी ये फिलिंग कर रखी है इसकी जो ग्राउंड बोलते हैं ना बुनियाद की जो बनाते हैं चौकी बनाते हैं वो बना रखी है पूरी एक मंजिल करीबन एक डेढ़ डेढ़ मंजिल करीबन हो गई है नीचे से जो पूरी भरान हो
हाँ अच्छा अच्छा, चलिए ऊपर चलते हैं। ये देखिएगा एक दरवाज़ा यहाँ भी है, इस पर लॉक लगा हुआ है।
ये टू रूम सेट है।
अच्छा, ये टू रूम सेट है।
एक जी जी एक रूम आगे हो गया एक रूम पीछे हो गया।
हाँ, बच्चे अगर आ जाएंगे आप तो अंधेरा हो रहा है।
बेटा हट जाओ आगे
हम्म, तो ये देखिएगा ये टू रूम सेट है। चलिए ऊपर चलते हैं सर। तो ऊपर भी आपको दिखाते चलेंगे किस तरह से कमरे बने हुए हैं और कितने इसमें कमरे बने हुए, कितने कमरे हैं इसमें टोटल?
इसमें ये लगा लो दस बीस कमरे।
चलते रहो चलते रहो।
बीस कमरे हैं।
बीस कमरे।
अच्छा, आपने चप्पल उतार दिया, हमें भी उतारने होंगे?
नहीं नहीं पहने रखो आप
मतलब ये कुछ पक, पकड़ के लिए किया है आपने?
हाँ आ जाओ आ जाओ।
खोली दो जूते नहीं तो।
हम भी उतार दे उतार देते हैं जूते, क्योंकि हो सकता है वो फिसले हैं।
ना थोड़ा बहुत गंदा हो गया ऊपर।
हाँ, कोई नहीं, और आसान भी नहीं है चढ़ना। ये देखिएगा आप फर्स्ट फ्लोर पे अभी तक मैं तो पहुंच गया हूँ, कैमरा आराम से आए। अरे वाह,
और वेंटिलेटिंग के लिए जो खिड़कियाँ रखी हुई है या जैसे पुरानी कोई लड़ाई झगड़ा गोली बारी या कोई भाला वगैरह जो फेंकते तो इन जगहों से जो है वो वार करते थे पहले।
हाँ अच्छा, ये खिड़कियाँ ये मोरी बना रखी हैं, इनसे क्या करते थे प्रयोग?
जी जी जी। तो ये सर ये मोरियाँ उस समय एक तो वेंटिलेटर जैसे हवा हुआ के लिए और जैसे सर्दियों में सर्दियों में इनको बंद कर देते थे फिर अंदर से कमरे गर्म हो जाते थे कि हवा का कोई रास्ता नहीं रहता था।
हाँ हाँ ठीक है,
और गर्मियों में जैसे खुलते थे वैसे जो यहाँ से हवा शुरू। और ऊपर से फिर सुरक्षा के लिए भी जैसे आत्म सुरक्षा के लिए अगर किसी ने कोई आक्रमण किया किसी कोई चोर या कोई जो होता था पहले ज़माने में डाकू वगैरह जो भी आते तो यहाँ से देख के जो है ऊपर से पत्थर पुत्थर या जो भी चीज़ें होती तो भगा देते थे।
क्या बात है। अच्छा, डाकू, हाँ क्या बात है। ये देखिएगा पहले।
यहाँ पे आपने नीचे देखा होगा जब गढ़वाल में गोरखों ने आक्रमण किया शायद पंद्रह सोलह सत्रहवीं सोलह सौ कुछ में किया था शायद गोरखों ने आक्रमण।
हम्म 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 हाँ हाँ जी।
तो उस समय जब गोरखे इस मकान को लूटना चाहते थे तो यहाँ पे जब आए वो तो कम से कम यहाँ पे सात आठ दिन तक रहे नीचे।
हाँ।
तो जो हमारे बुज़ुर्ग थे वो सब इसी में इकट्ठे हो गए और नीचे से ये दरवाजे बंद कर अंदर से वो आगल नहीं होती जो लॉक होता है, हमारी भाषा में उसे आगल बोलते हैं।
अच्छा। अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो अंदर से आगल लगा के गोरखे घूमते रहे। तो गोरखे जो है इसको अंदर नहीं घुस पाए।
हाँ।
तो उन्होंने क्या किया, वो उसको ब्लास्ट करना चाहते थे, ब्लास्ट से जो है इसको उड़ाना चाहते थे।
अच्छा।
तो नीचे आपने गड्ढे भी देखे होंगे बनाए हुए, आगे दरवाजे के जो आपने गड्ढे, उस समय की बात है।
हाँ। हाँ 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 हाँ।
तो जो हमारी दादी परदादी रही होगी, अभी मैं आपको नीचे की साइड दिखाऊँगा, फ़र्स्ट ही फ्लोर पे, तो वहाँ पे एक गुप्त रास्ता था जो यहाँ से कम से कम दो तीन किलोमीटर नीचे कुड़पुल बोलते हैं हम, वहाँ पे नदी में जाता था।
हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ। क्या बात है, क्या टेक्नोलॉजी है।
तो जब
आप लोग सब समझ रहे होंगे ये सब पहाड़ में हो रहा है। देखिए जो हम बात कर रहे थे ये सब यहीं हो रहा है और ये तमाम जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये मुझे तो बड़ी अचंभित करती हैं और आपको भी यकीनन।
जी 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 तो जब वो वहाँ पे गोरखे एक हफ्ते तक रहे, उन्होंने सोचा अंदर ही भूखे मर जाएँगे, इनके पास ना पानी है ना कुछ।
तो वो गुप्त रास्ते भी बनाए जाते थे। हाँ।
पानी कितना रहता था आदमी का, अगर यहाँ पे स्टोर भी करते कितने दिन का पानी स्टोर कर पाते थे उस समय।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो उन्होंने सोचा ये अंदर भूखे मर जाएँगे।
हाँ।
तो ये एक हफ्ते बाद जो हमारी परदादी रही होगी वो वहाँ से पानी के लिए, उन्होंने पानी अंदर ही था पूरा।
हाँ।
वो नदी में जब पानी लेने गई तो जो पुरानी गागरें होती थी, गागरें होती थी उस समय, उसमें जब उसने पानी भरा तो उसमें एक मच्छी भी आ गई, स्वतः ही अपने आप मच्छी चले गई।
हाँ। हम्म हम्म, अच्छा। हाँ।
उसमें जब नदी में पानी डाला उसमें एक मच्छी चले गई।
हाँ जी। हाँ जी।
तो दादी जी जब ऊपर आई, दादी परदादी जो भी रही होंगी, तो जब बाहर आई, अटाली बोलते हैं हम, बाहर जो बाहर के बरामदा होता है उसको बोलते हैं अटाओ बोलते हैं हम कि भाई हटाई पड़ा ऐसे बाहर आए।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो वो वहाँ पे आए, उन्होंने वहाँ से वो मच्छी जो गोरखों पे फेंकी नीचे, वो मच्छी जैसे जिंदी मच्छी गोरखों पे पड़ी नीचे, वो तड़पने लगी तो गोरखे वहाँ से भाग गए।
अच्छा। अच्छा।
अब भागे क्यों? उनका रीज़न था कि इनके पास सब कुछ अंदर ही है, जब इनके अंदर जीवित मछलियाँ अंदर ही पाई जा रही हैं तो इनके पास तो पता नहीं कहाँ कहाँ से रास्ते होंगे।
हाँ।
फिर भागे वो यहाँ से, फिर उन्होंने जो यहाँ पे वो नहीं कर पाए वो। तो समझ से सर ये स्टोरी जो नीचे की वो है, वो हमारे दादा परदादा बताते थे हमारे पास।
क्या बात है। चलिए वो भी आपको दिखाएँगे हम, लेकिन जो कहानी इन्होंने बताई है वो यकीनन।
जी
और अभी हम बस दूसरे माले पे हैं और अभी ऊपर चलना है और चलिए तीसरे माले पर चल रहे हैं।
जी जी दूसरे माले थर्ड माले के लिए रास्ता है।
और हर जगह ये देख रहे होंगे आप, ये डबल रूम सेट है इनका और डबल रूम सेट में ही ये तमाम चीज़ें भी हैं।
अब ये पुराने ज़माने में ही होता था सर, जैसे अंदर तो ये सेपरेट रूम हो गया। अब ये जो बाहर आप यहाँ पे मिट्टी मुट्टी देख रहे हैं, यहाँ पे चूल्हे होते थे बनाए, किचन।
हाँ। अच्छा, आप इधर से हो जाओ। हाँ।
यहाँ पे किचन आप ये देख रहे हैं, अभी तो उखाड़ दिए, मिट्टी हो, ये चूल्हों की मिट्टी है।
हाँ। अच्छा।
जैसे चूल्हे बनाते थे तो यहाँ पे खाना खुना होता था या कोई आगे बिठाने के लिए होता था, बाकी अंदर का वाला जो रूम है इसमें सोने सोने के लिए अपने इसके लिए होता था।
हाँ। हाँ। वो सोने के लिए। क्या बात है। चलिए और चलते हैं, और ऊपर चलते हैं। चलिए भाई साहब। तो ये ये देखिएगा, ये बहुत आसान नहीं है यहाँ। वाह, तो थर्ड फ्लोर पे भी आ गए हम। ये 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 अलग से पार्टीशन भी बना रखा है।
जी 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 जी। ये तो सर बाद में बनाया होगा अपनी सुविधा के लिए।
अच्छा अच्छा
अब जैसे लोगों के यहाँ पे किचन होता था, अब यहाँ से रास्ता हो गया, अब यहाँ पे जैसे कोई दूसरा परिवार रहता होगा, ऊपर दूसरा भाई रहता होगा, तो अपनी सेफ्टी के लिए जो है यहाँ से रास्ता छोड़ के यहाँ पे पार्टीशन करके अपना किचन और जैसे बैठने बैठने के लिए बना रखा था यहाँ पे।
हाँ अच्छा हाँ वाह क्या बात है।
ये अंदर वाला रूम हो गया, अंदर अपना सेपरेट रूम था।
ये अंदर वाला रूम, बिल्कुल। ये अंदर वाला रूम आपने लॉक करके
जी अब यहाँ पे बना रखा है, हमारे यहाँ बोलते हैं कुठार, कुठार जैसे बना रखे है अंदर उसमें गांजे गुंजे डाल के उनमें अब अनाज रखा हुआ है, आदमी कोई रहता नहीं है तो अनाज उनाज के लिए वो सेपरेट रखे हुए हैं अब।
अच्छा ठीक ठीक, नाज रखने के लिए। हाँ बहुत बढ़िया। चलिए और फ्लोर पे भी चलेंगे, ऊपर से भी दिखाएँगे आपको कैसा दिख रहा है वो नज़ारा। और ये देखिएगा सिंगल लकड़ी पर और हज़ार साल की लकड़ी, तो यकीनन ये हस्तप्रत करती है मुझे भी। तो थर्ड फ्लोर से निकल के अब हम चौथे माले पर आ गए हैं और एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। आइए भाई साहब आप भी चलिए। एक बहुत ही बेहतरीन दृश्य यहाँ से, इसको क्या बोलते थे जी? इसको क्या बोलते हैं? हाँ ये देखिएगा आप, यहाँ से बाहर का व्यू देखिए आप, क्या बात है। तकरीबन चौथे माले पर हैं हम अभी और ऐसा लगता है we are on the top of the world. और ये सिचुएशंस तब भी ऐसी ही रही होंगी, प्रकृति भी ऐसी ही रही होंगी। कुछ मकान शायद ऐसे ना रहे हों। एक दो मकान मैं आपको यहाँ दिखा दूँ लेफ्ट में, ये बताए जा रहे हैं इसके बाद बने थे और ये भी चार, तीन तीन चार चार मंजिल के हैं मकान। है जी, ये भी तीन तीन चार चार मंजिल के।
जी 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 ये तीन तीन चार चार मंजिल के हैं पूरे मकान जो भी है।
ये ये किसके हैं?
ये भी गाँव ही वालों के हैं।
अच्छा
अब पहले जो ये, अब तो ये नए मकान बने होंगे, पहले यही चौखट बना करते थे पूरे गाँव में, जो हमारे पहाड़ी इलाकों में ज़्यादा यही चौखट होते थे।
हाँ अच्छा
और ये होते थे, क्यों होते थे? यहाँ के क्लाइमेट्स के कारण, क्योंकि पहले यहाँ पे बर्फ़ बहुत ज़्यादा गिरती थी, तो बर्फ़ गिरती तो जो आप छतें देख रहे होंगे, छतें इनकी बिल्कुल ढलान वाली है, ढलान वाली है, ताकि बर्फ़ ऊपर टिके ना।
हम्म हाँ बिल्कुल ढलान वाली है हाँ ठीक है ही ना।
और जो ये पटाले हैं इन पे जो बर्फ़ भी जल्दी पिघल जाती थी और नीचे गिर जाती थी।
हाँ हाँ
और जो ठंड ठंडा भी बहुत ज़्यादा था।
हाँ
जो ये देवदार की लकड़ी होती है, ये सर्दियों में तो गर्म रखती है और गर्मियों में जो यहाँ का अंदर का टेम्परेचर ठंडा रहता है।
हाँ हाँ हाँ
आप ये कभी भी अनुभव करना, जब आप कहीं भी देवदार के मकान में बैठोगे, देवदार के मकान में, तो आप गर्मियों में कभी भी महसूस करना, जब आप अंदर बैठो तो आपको बिल्कुल ऐसा महसूस होगा कि यहाँ पे हम कूलर के नीचे बैठे हुए हैं।
बिल्कुल हाँ ठंडा है।
और गर्मी में और सर्दियों में बैठोगे तो बिल्कुल ये लगेगा आपको कि हमें कहीं से हीट मिल रही है।
हाँ, ये देखिएगा यार भाई गॉड, एक चीज़ है, लेकिन उस ज़माने, अब ये तो तार तो अब अब लगाई है आपने शायद।
ये तो अभी लगा रखे हमने, जैसे माइक का वो
अच्छा यहाँ पे देखिएगा एक और भी चीज़ है, जैसे किसी और की बालकनी होती है ना आजकल बड़े बड़े फ्लैटों में, ये दूसरे वाले की बालकनी है, तो ऐसा ही है। उधर भी एक पार्टीशन है, उसमें भी जाएंगे हम।
सेम सेम
अभी हम उसमें घूमेंगे। चलिए, ये चारों तरफ़ घूमती है, उस पर भी घुमाएँगे आपको। पहले ऊपर चलते हैं। फोर्थ फ्लोर पे हम एक बहुत बड़ी चीज़ है, फोर्थ फ्लोर पे हज़ार साल पहले बाथरूम का होना, अटैच्ड बाथरूम। क्या बात हुई होगी। और जो कह रहे थे गोरखाली जब आए थे यहाँ पर तो कैसे उन्होंने शौच किया होगा, कैसे सभी चीज़ें हुई हैं, तो ये उसका एक प्रमाण है। आगे आप आइएगा तो देखिएगा किस तरह से ये बाथरूम बनाया गया है। और ये तब का बाथरूम है अब से हज़ार साल पहले, सब कुछ लकड़ी का है। देखिए क्या कायस्थकार रहे होंगे वो, का, क्या काश्तकार रहे होंगे जिन्होंने ये सब सोचा है।
जी जी जी। बहुत ही बहुत ही
इसके इसके बारे में क्या कहानी है जी?
जी सर, ये पहले जब जैसे इतनी हाइट पे, अब रात को जैसे आदमी को कभी कोई इमरजेंसी हो जाती है तो वैसे तो इसको रेगुलर यूज़ नहीं करते थे।
हाँ।
ये तभी यूज़ होता था जब कभी इमरजेंसी हो जाती थी।
इमरजेंसी,
अब इतनी हाइट में रात को कोई नीचे भी नहीं जा पाता था, या कभी किसी को डिसेंट्री हो गया, किसी की तबीयत ख़राब हो गई, और वैसे जो है ये तभी इसको यूज़ करते थे।
सही बात है। हाँ। ये सब फ्लोर पे या केवल एक ही है?
यही एक ही है सर, पूरी फ्लोर पे एक ही है ये, एक ही बना रखा है।
अच्छा एक ही है। अच्छा अच्छा एक और चीज़ है, ये देखिएगा, ये बहुत, ये ये जो इसका छज्जा बाहर निकला हुआ है, इस पर कलाकृति भी की हुई है और ये तब भी बहुत चार्जेबल होगा।
जी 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 जी
इसका मतलब ये है कि जी आपके जो पूर्वज रहे होंगे वो धनाढ्य रहे होंगे लोग।
जी जी। तो रहे होंगे सर। <laughs> रहे होंगे रहे होंगे।
हाँ ये देखिएगा क्या पुश्तैनी चीज़ छोड़ के गए हैं। हर चीज़ में नक्काशी है, हर चीज़ में।
अब ये जो बना होगा सर, ये बिना यूनिटी के तो बना नहीं होगा। जो भी रहे होंगे उनके क्षेत्र में दबदबा होगा, प्रभावशाली आदमी रहे होंगे।
हम्म बिल्कुल, हाँ
जब यहाँ के पूरे क्षेत्र के आदमी आए होंगे यहाँ पे, अब आप देख रहे होंगे जो यहाँ पे लकड़े कितने बड़े बड़े पूरे पेड़ आज आजकल ऐसे पेड़ मिलते ही नहीं है।
सही बात, हाँ ऐसे बिल्कुल,
तो उतनी दूर से लाना और इतनी हाइट पे चढ़ाना, उस समय ना कोई क्रेन थी, ना कोई ऐसी मशीन नहीं थी, कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, सिर्फ ये जो है इम्यूनिटी के आधार पे बनाया गया, आदमियों की इसी पे बनाया गया।
हाँ कुछ नहीं, सही बात है, हाँ। तो यानी कि इससे एक इससे एक और भी चीज़ होती है कि जो कहते थे कि पहले के ज़माने के लोग लंबे चौड़े भी ज़्यादा थे, ताकतवर थे, ज़्यादा लंबे चौड़े थे, है ना?
ज़्यादा होते थे। अभी मैं वो बता रहा हूँ, जो मेरे दादाजी थे तो पाँच छः छः फीट करीबन उनकी उनकी लंबाई थी।
हाँ हाँ
तो मैं उन उनके जब वो दिखाऊँगा आपके पत्थर लगाए हो तो जिन पत्थरों को हम हिला नहीं पाते हैं, वो पत्थर उन्होंने उठा के जो है कम से कम दस दस फीट ऊपर जो है दीवारों पे लगा रखे हैं। आज की डेट में हम उन पत्थरों को उठा नहीं पाते हैं।
बताइए। तो अब फिफ्थ फ्लोर की तैयारी है। ये वाली लकड़ी थोड़ा सा पुरानी हो गई है, इसका कारण हो सकता है क्योंकि यहाँ बारिश बारिश, हाँ ये टपक रहा है, हाँ हाँ ये हो सकता है।
इसका कारण ये होगा टपक रहा है ना ऊपर से, जैसे बारिश वगैरह तो जो थोड़ा डैमेज हो गया।
अच्छा ये वाला थोड़ा सा वो भी है, नीचे है। तो यहाँ पर अब हम लास्ट फ्लोर पे हैं। यहाँ से नीचे आप देखिए, एक बार देखने की कोशिश कीजिए आप यहाँ से। और तब ये मकान वकान कुछ नहीं रहे होंगे तो यकीनन बाप रे। और इतना ज़्यादा कंस्ट्रक्शन होना हज़ार साल पहले अद्भुत है अपने आप में। और आपको मैं एक चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ देखिए, ये जो तमाम मकान बना है, पूरा जो फ्लोरिंग है, पत्थर ज़रूर लगे हुए हैं इस पर, लेकिन ये लकड़ी के बीम हैं इसमें। लकड़ी के बीम के स्ट्रक्चर पे ही ये मकान पूरा खड़ा हुआ है और उसी पर ये बना हुआ है। भाई साहब उधर उधर आ जाएं, चलिए चलिए हम आते हैं।
आ जाओ, आ दे दो इधर।
टूटना युगा की।
ना ना
तो देखिएगा फिफ्थ फ्लोर पे और दिल्ली मुंबई वाले भी बोलते होंगे हम फिफ्थ फ्लोर पे रहते हैं पर ऐसे फिफ्थ फ्लोर पे नहीं रहते होंगे आप। मजबूती से हैं?
जी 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 जी।
क्या बात है। तो लोग काफ़ी आते होंगे यहाँ पर मकान देखकर।
जी आते रहते हैं सर फॉरेनर भी आते हैं फिर कहीं इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट से जो है उस पर खोज करने के लिए स्टूडेंट भी आते हैं।
हाँ।
और जैसे फॉरेनर हो गए आपके और यात्री वगैरह आते रहते हैं कहीं लेकिन
आते रहते हैं लोग आते रहते हैं क्योंकि ये वाकई एक ऐसी धरोहर है जो पुराने ज़माने में लोगों ने बनाई और आज तक हम उसको देख पा रहे हैं। तो ये फिफ्थ फ्लोर का सबसे सुरक्षित कमरा है मान लो।
जी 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 ऊपर का कमरा सुरक्षित कमरा है इसी में रहते थे हम उस समय जब भूकंप आया था।
आप भूकंप के समय यहीं थे?
यहीं पे थे सर हम उस समय
तो ये इक्यानवे के भूकंप की बात बता रहे हैं कि इक्यानवे के भूकंप के समय ये इसी में थे। आप यहीं रहते थे तब?
जी यहीं रहते थे।
आप स्कूल में थे तब?
स्कूल में थे सर हम उस समय कक्षा छः में होंगे नाइन्टी वन में हाँ।
अच्छा तो क्या यादें थी कुछ? भूकंप आया।
याद यही थी सर जैसे हम ऊपर थे तो हमें पता नहीं था कि भूकंप है कि क्या है।
हाँ
अब इन्हीं की एज हम बच्चों की एज के।
हाँ
तो हम सोच रहे थे कि मकान ऐसे झूले की तरह क्यों झूल रहा है? जब ऊपर ऊपर वाली फ्लोर था हिल तो हिल रहा था मकान पर लेकिन मकान पे कोई भी जो है कहीं भी कोई दरार नहीं कोई टूट फूट नहीं कुछ भी नहीं हुआ मकान पे।
अच्छा हाँ हाँ।
तो उस समय से हमें याद रहता है। लेकिन जी जी
कितना क्या इंजीनियरिंग थी सोचो और आजकल के जो पुल बना रहे हैं जितने भी चीज़ें बन रही हैं वो किस गुणवत्ता से बन रही हैं वो इनको ही पता होगा।
जी जी। ये सर अभी जो आपदा वालों का वो बना देहरादून में वो इसी की इस पे बना हुआ है।
हम्म हाँ
काष्ठ कला पे इसी पे इसी आधार पे बना हुआ है जो उनका अभी भवन बना कितना पाँच सात मंजिल बना वो।
बिल्कुल हाँ हाँ
अभी देखा बन के पूरा हो गया वो इसी के आधार पे बना हुआ है पूरा।
बिल्कुल। और यहाँ पे देखिएगा ये बच्चे आते रहते हैं ये अपने नाम लिखते रहते हैं पे। जीवन सिंह भगवान ये सब ये सब मकान के साथ अपना नाम रखना चाहते हैं। इसके बाहर से एक तस्वीर और दिखाएँगे हम। गाँव में अब जब भी कोई बच्चे वॉलीबॉल फुटबॉल में खेलते हैं।
जो ये नाम जो ये नाम लिखे हुए पार ये नाम कुछ भी नहीं है तो बीस बीस पच्चीस साल पुराने लिखे हुए पच्चीस साल से पुराने नाम लिखे होंगे ये इधर।
हाँ। अच्छा।
<laughs> ये चौकों से लिखे हुए। तब से किसी ने मिटाया नहीं।
हाँ। और वो भी अब बूढ़े बूढ़े हो गए होंगे बुज़ुर्ग हो गए होंगे।
हमारी एज के मेरा भाई है छोटा भाई मेरे ताऊ का लड़का है।
अच्छा देखिएगा ये तमाम चीज़ें होती थी बिल्कुल। यहाँ welcome भी लिखा है इन्होंने। आ जाइए इसमें welcome तो हो गया है। अब चलते भी हैं इसमें अंदर। हाँ अलमारी भी है तो सब कुछ है यहाँ।
जी अलमारी है।
आज थोड़ा सा इसका जीर्णोद्धार ज़्यादा मुझे लग रहा है कि आवश्यकता भी पड़ी होगी। तो ये कभी ऐसा नहीं हुआ कि दरका हो कुछ हुआ हो इसमें?
नहीं सर अभी तक इसमें कोई भी ये नहीं हुई अभी तक कोई गिरा नहीं कहीं से कुछ नहीं हुआ अभी।
अच्छा।
और ये जो थोड़ा बहुत ये लकड़ी वगैरह एक बारिश के कारण ये ख़त्म हो रही क्योंकि यहाँ पर केयर नहीं कर पा रहे।
हाँ।
अब केयर इसलिए नहीं कर पा रहे कि अब इतना बड़ा मकान है अब आज के ज़माने में हमारे पास इतने संसाधन नहीं है कि हम इसका वो कर दें।
हाँ। सही बात। हाँ और
अब हमने अभी कई बार गवर्नमेंट से किसी नेताओं से कई बार किसी सभी लोगों से बताया कि भाई इसके लिए करो कुछ।
हाँ।
तो जो भी आते हैं देख के जाते हैं हाँ जी इसके लिए करेंगे करेंगे देख के जाते
मुझे लगता है वाकई आर्कियोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट या फिर इन सबको ये सोचना चाहिए, ये हमारी धरोहर है। हज़ार साल पुराना एक पाँच छः मंजिला भवन और इस कंडीशन में आज भी है। आज भी अच्छा खासा है। हम यहाँ पर खड़े हैं और अभी पाँचवें माले पे खड़े हैं, है ना?
जी लास्ट मिनट में।
और अभी हाइट देखिएगा आप, यहाँ भी बिल्कुल करीबन डेढ़ दो फुट है, यहाँ और ज़्यादा है, वहाँ थोड़ा कम होगा क्योंकि सबसे ऊपर का है। चलिए तो यहाँ से बाहर जाएँगे।
यहाँ पे भी है सर, अब अगर ये बाय दफे जैसे पर्यटक इसमें चला जाता है और इसका जीर्णोद्धार हो जाता है तो यहाँ पे कम से कम कुछ भी नहीं बी पंद्रह बीस हज़ार आदमियों का रोज़गार यहाँ पे बन जाता है।
हाँ। हम्म, सही बात।
पूरा क्षेत्र जुड़ जाएगा इससे।
हाँ।
अगर पर्यटक चलेंगे, यात्री आएँगे, लोग देखने आएँगे तो उनके साथ रोज़गार भी आता है।
बिल्कुल।
किसी की दुकान चलती है, किसी का होटल चलता है, किसी का कुछ चलता है, किसी का ढाबा चलता है।
सही बात है। होम स्टे ही चल जाएँगे गाँव में इतने होम स्टे और यहाँ पर गाँव में जितने भी मकान आपको अभी देख रहे होंगे ये सब इसी तरह सुंदर है।
अभी तो सर जो भी आते हैं, अभी तो सर जो भी आते हैं तो होम स्टे वाले आते हैं।
हाँ।
अभी मेरे पास एक पार्टी आई थी, गुजरात से आई थी, यात्रा पे गए थे, चारों धाम की यात्रा पे गए थे।
अच्छा।
तो उन्होंने देखा मेरा उसी पे रूरल टेल्स पे देखा होगा उन्होंने, तो सीधे आए मेरे पास।
हाँ। हाँ।
तो उन्होंने सोचा यहाँ होम स्टे होगा, कुछ होगा। तो मैंने कहा आओ आप, welcome है आपका। तो मैंने अपने जो भी आता हूँ मैं अपने घर में रखता हूँ।
चलिए आप इनका नंबर संपर्क सूत्र भी हम नीचे डालेंगे और आप इनसे संपर्क भी कर सकते हैं जब यहाँ पर आ रहे हों आप।
वो भी सर हम ये नहीं रखते कि शुल्क पे रखते हैं, बिना शुल्क के रखते बिना उसके खाना खिलाता हूँ, बिना उसके करता हूँ कि भाई चलो आओ आप हमारे गाँव में यार, आप हमारे भगवान हैं, हमें दर्शन दे रहे हैं और इससे इससे अच्छा क्या हो सकता है।
अरे क्या बात है। हाँ। बिल्कुल, यही तो हमारा पहाड़ प्रेम भी है, ये ये प्रेम है हमारा पहाड़ का जो ये तमाम चीज़ें होती हैं। और मैं जो कह रहा हूँ कि भाई रवाई घाटी तो यानी कि अतिथि सत्कार आपका भरपूर होगा, ये यहीं हो पाता है। अच्छा एक और चीज़ बड़ी थी, अब तक हम जिस पार्ट में थे जहाँ फर्स्ट सेकंड थर्ड फ्लोर जो फोर्थ फिफ्थ आए हम, ये ये अंधेरा था।
ये अब हम सेकंड पार्ट पे आगे नीचे नहीं वो उजाला था, अब ये अंधेरा है जिस पे आ रहे हैं हम।
और
अब जहाँ से ये अंधेरा है, अब जब हम नीचे जाएँगे तो इसमें अंधे अन, इसमें अंधेरा होगा नीचे।
अच्छा ये उजाला है। अच्छा इधर अंधेरा। ये देखिए, ये भी एक बड़ी बात है, वहाँ उजाला था, अब यहाँ अंधेरा होगा। चलिए चलते हैं, थोड़ा संभल के आइएगा। वैसे इनको तो पूरा वो है, मुझे थोड़ा लग रहा था कच्चा, पर नहीं, वाकई ऐसा कुछ नहीं है।
अब उस समय सर हमारा किचन यहाँ था, ये
अच्छा हाँ ना ना कोई नहीं, लग रहा है सर, लगा था थोड़ा मेरा।
उस समय हमारा किचन यहाँ था।
अच्छा तो ये किचन थी यहाँ।
जी यहाँ पे बना रखे थे हमने किचन, पहले अंदर कमरा हो गया तो यहाँ पे किचन था, बाहर बनाया हुआ।
अच्छा 91 में।
हाँ, जैसे उधर भी सेम सेम उधर भी होता वहाँ पे भी बाहर किचन था, अंदर कमरा।
और उधर मुझे लग रहा है इसके चार भाग हैं ऐसे, one two three four.
जी जी दो भाग, One two, एक भाग ये हो गया, एक भाग ये हो गया,
हाँ और एक उधर भी तो है जहाँ से हम आए।
तो वो तो रास्ता है। हाँ है तो इसके चार भाग हैं, मतलब जो इसका वो है चारों तरफ इसके एक एक साइड।
हाँ आप उधर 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 देखिए, हाँ उधर उधर इधर, हाँ जी जी
जी जी ये चारों तरफ से एक ही एक ही जैसा है।
हाँ
आप इधर आएँगे तो भी वही लगेगा और उधर जाएँगे तो भी एक ही साइड से लगेगा पूरा।
हम्म हाँ चलिए यहाँ देखिएगा आप, पीछे जो मकान है इनमें भी आप कभी आ सकते हैं। ये ये सब देखते हैं, ऊपर रोड है, नीचे रोड है, ये जो खूबसूरत से मकान बने हुए हैं यहाँ, ये होम स्टे के लिए यूज़ हो सकते हैं।
ये
पर इसमें सरकार को ज़रूर सोचना होगा। हम भी इस वीडियो के माध्यम से यही चाहेंगे कि लोग इस वीडियो को देखें, पर्यटन विभाग इसे देखे और कुछ इसके बारे में सोचे, क्योंकि ये ऐसी धरोहर है, यकीनन इसको अगर मेंटेन किया जाए आज भी तो मुझे लगता है ये वो बहुत ही बेहतर हो सकता है।
बहुत लोगों को सर यहाँ पे पूरे बनाल पट्टी को ये हमें रोज़गार दे सकता है, क्योंकि यहाँ पे रोज़गार के कोई संसाधन नहीं है।
हम्म हम्म
अगर यहाँ पे ये होम स्टे में चला जाता है या इस पर्यटन विभाग के पास चला जाता है तो यहाँ पे काफ़ी लोगों का भला हो जाएगा।
बिल्कुल। अच्छा अब चलिए नीचे चलते हैं। तो ये एक पहला रीज़न है गुंजी खुट्टी, क्या बोलते हैं जी इसको?
गुज्जी खुट्टी।
गुज्जी खुट्टी। और ये जो है ये यहाँ से लेके और वहाँ तक है, मतलब पूरे मकान में।
ये कम से कम तीस फुट से तो लंबाई हो गई।
अच्छा।
अब जितनी इसकी चौड़ाई है पूरी नीचे से ऊपर तक मकान, उतना लंबा पूरा पूरा पेड़ है।
उतना लंबा है।
तो इसका जो एक साइड से लेकर दूसरे साइड पे, दूसरे साइड पे जो इस पर खुंटी पड़ी हुई है, एक गुज्जी हो गई, वो खुंटी हो गई जो उसमें पड़ी हुई है।
हाँ। अच्छा ये गुज्जी है, वो खुंटी है जो बाहर से है, उसको हम बाहर बाहर से दिखाएँगे आपको।
जी, और वो खुंटी है जो बाहर से पड़ी।
हाँ जी, जो आप दिखा रहे थे पहले।
जी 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 तो जो इसकी मजबूती का कारण इस पूरा वही है।
हम्म।
कि मकान को दोनों साइड से जो इसने बंद कर रखा है।
हाँ ये हर फ्लोर पे है ये।
हर फ्लोर पे, हर फ्लोर पे नहीं, ये पूरे पूरे ऊपर से लेकर नीचे तक है।
ये बिल्कुल वही है जैसे आजकल जो स्ट्रक्चर बनते हैं, समझिएगा नीचे आपकी हाँ आरसीसी बनती है तो उसके ऊपर सरिये से बीम बनते हैं, फिर बीम से स्ट्रक्चर खड़ा हो जाता है, फिर बीच में ईंट भरते हैं।
बीम बीम टाइप है। ईंट भरते हैं सर।
उन्होंने पहले लकड़ी का स्ट्रक्चर बनाया और हाँ पत्थर भर दिया।
जी जी जी, पहले लकड़ी का स्ट्रक्चर पूरा खड़ा किया, उसके बाद भी पत्थर की फिलिंग की उसके बाद।
ये है कलाकारी जो आप समझ पा रहे होंगे ये बना कैसे है। सबसे बड़ी बात यकीनन जो मैं बोल रहा था, वो लोग वाकई सात आठ फुट के रहे होंगे, कम से कम छः फुट तो रहे होंगे, साढ़े छः सात आठ फुट, क्योंकि इतनी हाइट जनरली दिखती नहीं थी।
जी, नहीं तो नहीं तो आपने देखा होगा पुराने मकानों में कहीं भी देख लेना आप, कहीं भी देखना आप, इतनी हाइट कहीं भी नहीं होगी।
नीचे होते थे हाँ ना कहीं भी नहीं होते, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल
किसी भी चौखट में आपने तो हर जगह ब्लॉक बनाए होंगे, हर जगह गए होंगे, तो कहीं भी इतनी हाइट नहीं है मकानों की।
बिल्कुल सही बात है। हाँ दरवाजे यकीनन थोड़े छोटे हैं।
दरवाजे तो सबके छोटे मिलेंगे।
हाँ
अब दरवाजे छोटे होने का रीज़न क्या है?
हाँ
उसका रीज़न भी ये होता है सर कि पहले वो लोग ये होते थे कि जो भी घर में आए वो झुक के आए, झुक के आए, तो जो चाहे कोई कितना भी बड़ा होगा तो साले घर में आएगा, दरवाजे पे आएगा तो झुक के ही आएगा।
झुक के आए, झुक के आए,
इस कारण ये दरवाजे
क्या बात है। चलिए तो ये यहाँ की कुछ कहानियाँ थी, इन कहानियों को जोड़े चलेंगे हम। ये कुछ पुराने यहाँ पर बर्तन भी बनाए हुए हैं इन्होंने, लेकिन अब ये पुराने ख़राब हो चुके हैं। ये तो आप लोगों के टाइम के ही होंगे।
हाँ, ये तो अभी के काफ़ी मतलब ये जो हमारे दादा परदादा थे वो पटवारी पटवारी वगैरह रहे तो उनके वो बक्से थे पूरे।
हाँ उनके उनके टाइम के थे, तो दादा भी पटवारी थे इनके। तो चलिएगा, ये थी कहानी यहाँ की।
ये रहे सर राजा के ज़माने में, ये राजा ये राजा के ज़माने के सब, ये अभी के नहीं, ये राजा के ज़माने के।
जी अच्छा राजा, अच्छा ये भी राजा के ज़माने के।
जी, ये राजा के इनमें से पूरे जो कागज़ पत्र थे बच्चों ने निकाल दिया, हमें वो पढ़ने भी नहीं आते थे, पता नहीं कौन सा लेख था उनके ऊपर।
हाँ हाँ
अब बच्चे ले जाते थे, उनकी पतंगें बनाते उड़ाते थे। अब आज पछता रहे हम, अगर वो कागज़ संभाले होते तो उन पर हमें यहाँ का कुछ ना कुछ इतिहास मिल जाता, जो हमारे दादा परदादा ने कुछ उन पर लिखा होगा।
अच्छा हाँ सही बात।
यहाँ पे थे भोजपत्रों पे लिखे हुए थे वो, भोजपत्र थे, भोज कागज़ के नहीं, भोजपत्र की फाइलें थे, उन पे लिखा हुआ था जो भी लिखा हुआ था।
अच्छा यकीनन ये चीज़ें वाकई बहुत गहरा इतिहास है इस पूरे मकान का। और आप लोग भी अगर समझ पा रहे हैं, ये उत्तराखंड में हमारी देवभूमि और रवाई घाटी के आ, हम अभी कोटी गांव में हैं और कोटी गांव भी इसीलिए पड़ा है क्योंकि ये कोट, कोटी कोठी यहाँ पर है। तो चलिए आप सब लोगों से मिलेंगे फिर ऐसी ही कुछ कहानियों को लेकर। तब तक आप थोड़ा सा एक नज़ारा और देखिएगा मकान का, क्या खूबसूरती इसमें बनी हुई है।